तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Ideal Coaching Classes में। तो लगातार LCM और HCF के सवालों का सिलसिला जारी था और उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम और क्वेश्चंस आपके बीच लेके आए हैं। और आज जो क्वेश्चंस का सिलसिला होगा LCM और HCF का, वो समाप्त हो चुका होगा और अगला जो वीडियो आएगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक पे होकर के आएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन से। क्वेश्चन लिखा हुआ है 341, 434 और 620 का मासा, ठीक है ना, के बीच होगा। थोड़ा सा चेंजमेंट है क्वेश्चन में, पूछा गया है के बीच होगा। अब देखिए क्वेश्चन गलत कहाँ पे होता है, जब बच्चा क्या करता है कि बात ये केवल आधी पढ़ता है कि 620 का मासा, अब उसने सोचा मासा निकालना, मासा निकाला, मिला नहीं, गलत हो गया। पूछा क्या गया कि मासा के बीच में होगा, हाँ, तो हमें क्वेश्चन सबसे पहले पूरा पढ़ना है, ठीक है ना। अब जब इस तरीके के क्वेश्चन पूछा जाए तो मासा को हमें ज़्यादा घसीटने की आवश्यकता नहीं। मैं छोटा सा मेथड जो हम पिछली क्लास में पढ़ भी चुके हैं और हमें पता रहता है, बचपन से हम यही करते आए हैं, ठीक है। क्या कि हम छोटी संख्या उठाते हैं और उससे बड़े में डिवाइडेशन करते हैं, ठीक है। तो आसान है, कर सकते हैं। 341 से हमने डिवाइड किया 434 को, तो एक बार गया ये 3, यहाँ आ जाएगा 9, ठीक है। इसके बाद 341 में किया तो देखिए नौ तिया सत्ताईस, नौ चौको छत्तीस, चार बार ज़्यादा हो जाएगा, तीन बार चला जाएगा, तो तीन त्रिका नौ, तीन नवा सत्ताईस, ये दो हो गया, और ग्यारह तेरह, सात छः तेरह हो गया, बासठ, ये जीरो इधर हो जाएगा। फिर नाइन्टी थ्री में किया तो बासठ एक कम बासठ, तो ये एक हो जाएगा, और नौ में छः गए तीन हो जाएगा, ठीक है। तो आया आपका इकतीस। अब अगर हम इकतीस से बासठ में करें तो दो बार चला जाएगा और ये हमारा आपका पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। अब चूंकि तीन संख्याएं अगर दो होती तो इकतीस ही हमारा था। अब जो ये इकतीस आया है, हम ये देखेंगे कि क्या इस इकतीस से 620 में डिवाइडेशन हो जाएगा। अगर हो जाएगा तो हम कर सकते हैं इकतीस से क्या दो बार जाएगा तो हम इसको कह सकते हैं बासठ, और बीस बार करेंगे तो जीरो, ठीक है। तो यानी जो इकतीस आया है ये हमारा इसका क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा मासा। हमसे पूछा क्या गया है कि जो ये इकतीस आया है ये किसके किसके बीच में है, तो भैया तीस और पैंतीस के बीच में ही इकतीस आएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था 341, 434 और 620 का मासा के बीच में होगा। ये क्वेश्चन जितने भी SSC gd exam में पूछे जाने वाले हैं। हमने क्या किया, छोटी संख्या से 434 को डिवाइड किया। जैसे हमने डिवाइड किया हमें पता चला कि इसका जो मासा आ रहा है दो संख्याओं का वो 31 आ रहा है। अब अगर इन दो संख्याओं का मासा 31 आ रहा है तो हमने क्या किया, तीसरी संख्या में भाग करके देख, देखा। अगर तीसरी संख्या में पूरा पूरा भाग चला गया तो इसका मतलब इसका मासा क्या आएगा, इकतीस ही आएगा। हमने देखा कि इकतीस से भी ये तीसरी संख्या भी डिवाइड हो गई, यानी इसका मासा भी कितना आ गया, इकतीस। और हमसे आंसर में मासा ना पूछा गया था, हमसे पूछा गया था कि ये जो मासा है किसके बीच में होगा, तो हमने देखा कि इकतीस जो संख्या है वो तीस और पैंतीस के बीच में है, तो ऑप्शन नंबर हमारा ए जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखते हैं क्वेश्चन दिया गया है दो संख्याओं का लासा व मासा, दो संख्याओं का लासा व मासा कितना कितना है, चार सौ बीस व छः। ठीक है, यदि इन संख्याओं का योग एक सौ दो है तो दोनों संख्याओं का अंतर ज्ञात कीजिए। ऐसे क्वेश्चन के लिए मैंने बता रखा है कि जब भी लासा और मासा दिया जाए तो हमारे पास फार्मूला होता है, वो क्या होता है, तो होता है लासा इंटू मासा, होता है भैया पहली इंटू दूसरी संख्या, लासा इंटू मासा यानी चार सौ बीस इंटू छः। अब अच्छा इसमें एक काम ये करते हैं, हमें पूछा गया है कि दो, दो संख, अब संख्याएं ये है हमारे पास, मान लेते हैं एक्स और वाई, संख्याओं का योग दे रखा है उसने एक सौ दो। ठीक है, अब जब एक सौ दो दे रखा है तो इसमें हम एक ट्रिक अपना सकते हैं। ठीक है, मैं इसको दो पार्ट में बताऊंगा, क्वेश्चन को दो तरीकों से बताऊंगा, जो आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। हमने ये किया कि इस बयालीस को हमने लिखा ये और इंटू इस जीरो को इधर ले आया मैं, कोई समस्या भाई दस था, दस का हमने इसके साथ गुणा करा दिया, साठ हो गया है, तो कोई समस्या नहीं हो रही होगी। और जब कोई समस्या नहीं होगी तो हम ये देख लें कि ये जो लिखा हुआ है इनका हम अगर योग करके देखें, योग योग किया तो एक सौ दो आया, यानी हमारे क्वेश्चन के मुताबिक आ गया। तो भैया अंतर भी कर लेते हैं, जैसे ही अंतर करेंगे हमारे पास बारह आ जाएगा, सॉरी अठारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अठारह, और ऑप्शन में अठारह भी है, हम उसको सही भी कर देंगे। ऑप्शन नंबर डी हमारा जो होगा वो सही आंसर होगा। ठीक है, अब आपको ये समझ में अगर ना आ रहा होगा किस तरीके से किया गया है तो उसके लिए दूसरा तरीका हमारे पास है, वो कौन सा है, वो है यूनिट डिजिट का, यूनिट डिजिट का। ठीक है, आप जब हमारे चैनल पर जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाएंगे, तो उसमें नंबर सिस्टम का एक पूरा प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, उस उसमें आप यूनिट डिजिट के हर एक चीज़ पढ़ सकते हैं, किस तरीके से कहाँ और किस तरीके से सॉल्यूशन आएगा हमारा। ठीक है, तो बात ये करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा हम इसमें ये समझेंगे कि अगर हम यूनिट डिजिट से करेंगे तो किस तरीके से कर सकते हैं क्वेश्चन। ठीक है, अच्छा एक चीज़ समझना, क्वेश्चन में लासा और मासा दिया गया है चार सौ बीस और इंटू छः, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे गुणा करने पे तो फर्स्ट इंटू सेकंड के बराबर आना चाहिए। फार्मूला कहता है कि लासा इंटू मासा is equal to first into second, मतलब पहली संख्या और इंटू में दूसरी संख्या। अच्छा, जब पहली और दूसरी संख्या है तो इसका यूनिट डिजिट जब गुणा करेंगे तो कितना आएगा, जीरो आएगा। अब जीरो अगर आएगा तो इसके कहने का ये मतलब है कि इसकी कोई ना कोई एक संख्या में जीरो रहा होगा, किसी न किसी संख्या में जीरो रहा होगा। ध्यान से समझिएगा हम क्या कह रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि हम अगर इनका गुणा कराएंगे तो इकाई का अंक जीरो आएगा, और जीरो तभी आएगा जब x और y जो दिया गया इनमें से कोई एक संख्या में जीरो लगा हो, तभी तो जीरो आएगा, तभी गुणा कराने पे जीरो आएगा। ठीक है, तो जब ये जीरो आएगा, इसके बाद दूसरी चीज ये कि एक तो बात हो गई हमारी जीरो की, ठीक है। अब अगर हम इसको सॉल्व करें, देखिए बात पूरी ध्यान से समझिएगा, एक एक स्टेप आगे बढ़ेंगे और समझते चलेंगे। क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं किससे, इकाई के अंक से, यानी यूनिट डिजिट से। अब यूनिट डिजिट में हमने ये देखा कि जीरो आ रहा है कब, क्या करने पे, दोनों संख्याओं का गुणा करने पे कहीं ना कहीं जीरो आएगा, तभी ये जाके मल्टीप्लाई में जीरो आएगा। नहीं समझ रहे मतलब देखिए ये हमने दोनों संख्याएं निकाली निकाली बयालीस और साठ, तो एक में जीरो है, मल्टीप्लाई कराएंगे, ठीक है, तो वही संख्या आएगी जो इसके लासा और मासा में आएगा, ठीक है ना। मतलब दो संख्याओं का लासा इंटू मासा और दोनों संख्याओं का गुणा, दोनों हमेशा बराबर होते हैं। फार्मूला वही है ये कि लासा इंटू मासा is equal to first into second, यही हमारा क्या होता है, फार्मूला होता है। इसी बेस पे सारे क्वेश्चन होते हैं। तो हमने फर्स्ट लासा इंटू मासा किया मान लेते हैं, तो जो करेंगे लासा इंटू मासा वही आएगा फर्स्ट इंटू सेकेंड। अब समझना ये है कि इसमें भी लास्ट में जीरो आ रहा है तो इसमें भी लास्ट में जीरो आएगा। जीरो कब आएगा, जब कोई संख्या में जीरो रहा होगा। अब जब जीरो रहा होगा, उसने ये कहा है कि इन संख्याओं का योग 102 है भैया, 102 जो है वो योग दे रखा है, तो योग 102 है, मतलब अब कोई संख्या एक जीरो है तो योग में दो कब आएगा। इसमें इकाई का अंक क्या है, देखिए इसमें इकाई का अंक दो है, तो अगर हम जोड़ेंगे तो दो तभी आएगा जब दूसरी संख्या में दो रहा होगा, रहा होगा। और जब ये रहा होगा तो हमें चाहिए अंतर, अंतर, और जैसे ही अंतर करेंगे तो जीरो है, जीरो अगर घटाते हैं तो हम अभी इकाई अंक की अंक की बात कर रहे हैं, और घटाते हैं तो बगल वाले से एक हासिल लेते हैं, यहाँ आगे कोई ना कोई संख्या रहेगी और क्या रहेगी वो नहीं पता है हम, क्योंकि इकाई के अंक से इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो हमने बगल से हासिल लिया तो हुआ दस, दस में से दो गया कितना आया आठ, ये इकाई का अंक आ रहा है आठ। अब हम आंसर में ढूंढेंगे कि इकाई का अंक आठ किसमें है, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें है आंसर सही। तो दो तरीकों से कर सकते हैं, एक इकाई के अंक से और एक हम इस फार्मूले से भी कर सकते हैं, जिस तरीके से आप इसको करना चाहें आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखिए क्वेश्चन है आपके सामने लिखा हुआ है, दो संख्याओं का लासा व मासा पैंतीस सौ चौंसठ व इक्यासी है, यदि वे संख्याएं 324 व एक्स हैं, संख्याएं 324 व एक्स हैं, ठीक है, कैपिटल एक्स है, तो एक्स के अंकों का योग ज्ञात कीजिए, यानी हम इसको कह सकते हैं पैंतीस सौ इकसठ इंटू इक्यासी बटे तीन सौ चौबीस, और हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। इस 324 को हम लिख सकते हैं, इस 324 को लिख सकते हैं अठारह इंटू अठारह, और इस अठारह को हम लिख सकते हैं नौ इंटू दो, नौ इंटू दो।
ठीक है, ये सिंप्लीफिकेशन है हमारा, सिंप्लीफाई करके काम कर रहे हैं। अब हमें इनका कोई काम नहीं है, इतने का कोई काम नहीं है, काम हमारा इतने से हो जाएगा। नौ नौ इक्यासी से इक्यासी कैंसिल हो गया, दो दूनी चार, चार से इसको काट देंगे, चार अट्ठे बत्तीस, चार नवैया छत्तीस, चार एक कम सॉरी हाँ चौंसठ है, चार एक कम चार। ठीक है, तो x की जो वैल्यू आ जाएगी वो हमारी आ जाएगी आठ सौ इक्यानवे। ठीक है, पूछा क्या गया है, अंकों का योग, x के अंकों का योग, अंकों का योग करेंगे नौ एक दस, दस आठ अठारह, और ये हमारा आ जाएगा अंकों का योग। ऑप्शन नंबर ए हमारा जो होगा वो आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था दो संख्याओं का लासा व मासा पैंतीस सौ चौंसठ और इक्यासी है। तो कह रहा है एक संख्या उसमें तीन सौ चौबीस है, दूसरी x है, मतलब दूसरी निकालनी है, तो हम उसको करेंगे कौन से मेथड से, लासा इंटू मासा अपॉन में फर्स्ट और इज इक्वल टू सेकंड, मतलब दूसरी संख्या निकालनी है। जब हमने देखा इसको काट पीट के निकाला x की वैल्यू, तो काटने के लिए हम क्या करेंगे, तीन सौ चौबीस को दो भागों में तोड़ लेंगे, अठारह इंटू अठारह, अठारह को दो भागों में तोड़ लेंगे, नौ इंटू दो, नौ इंटू दो, क्योंकि काटना आसान हो जाएगा। नौ नौ इक्यासी से इक्यासी चला जाएगा, दो दूनी चार, चार से पैंतीस सौ चौंसठ काटेंगे, आठ सौ इक्यानवे आएगा। X की वैल्यू आठ सौ इक्यानवे। पूछा गया है कि योग कितना होगा, यहाँ हम बात करेंगे किसकी, योग की, इस x के अंकों का योग तो अठारह आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि चार पक्षी जंगल के चारों ओर उड़ते हैं और वे क्रमशः सत्ताईस मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट और साठ मिनट, ठीक है, सत्ताईस मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट और साठ मिनट में चक्कर पूरा करते हैं। यदि वे एक साथ उड़ना शुरू करें तो कितने घंटे बाद, बात को बहुत ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को, कितने घंटे बाद, दिया मिनट में गया है, पूछा घंटे में गया है, मतलब ये जो भी आएगा ये हमारा काहे में है, ये सारा कुछ घंटे में ही आएगा, मतलब हमें इसको मिनट को घंटे में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक, अब इन सवालों में करते क्या है कि जब भी ऐसे कोई सवाल आते हैं कि दौड़ना शुरू किया, उड़ना चालू किया, चक्कर लगाना शुरू किया, एक प्रारंभिक बिंदु पर कब मिलेंगे, तो उनमें हमेशा आप क्या करते हैं, LCM निकालते हैं। क्या करते हैं, LCM निकालते हैं। तो हम भी इसमें क्या करेंगे भैया, LCM निकालेंगे। और LCM के लिए आप हमारे पिछली क्लासों में आप पढ़ चुके हैं। ठीक है, LCM करेंगे तो करेंगे क्या, इसको हम कह सकते हैं नाइन, या थोड़ा सा और अगर ध्यान दें तो थ्री स्क्वायर इंटू सॉरी एक मिनट, ये सीधे सीधे आपकी थ्री की पावर थ्री होती है, ठीक है। इसको हम सीधे कह सकते हैं थ्री की पावर थ्री, और इसको हम कह सकते हैं दस तिया तीस यानी दो इंटू पाँच इंटू तीन। इसको हम कह सकते हैं नौ पन्ना पैंतालीस मतलब तीन का स्क्वायर इंटू पाँच। इसको कह सकते हैं पंद्रह चौको साठ, तीन पचे पंद्रह और इंटू दो का स्क्वायर। अब LCM करने के लिए हमने बोल रखा है कि आप जब भी LCM करेंगे आप लार्जेस्ट नंबर लेंगे। तीन की पावर तीन से बड़ा कुछ नहीं है, यानी तीन की पावर तीन होगी, यानी सत्ताईस हो गया, और इंटू इसके बाद हमें पाँच एक बार है तो एक ही बार लेना है, दो बार कहीं है नहीं, दो दो बार है, दो बार लेंगे चार हो गया, चार पंचे बीस हो जाएगा इनका मल्टीप्लाई, और बीस का गुणा हम कराएंगे किसमें, सत्ताईस में, तो सत्ताईस दूना चौवन यानी पाँच सौ चालीस, ये क्या आएगा, मिनट आएगा, पाँच सौ चालीस मिनट। क्योंकि अगर हम पाँच सौ चालीस आंसर लिखेंगे तो आंसर हमारा है ही नहीं, यानी पाँच सौ चालीस मिनट में वो आरंभिक बिंदु पर आएंगे। और हमें क्या चाहिए, हमको चाहिए घंटे में, तो हम करेंगे क्या, इस पाँच सौ चालीस में साठ से कर देंगे डिवाइड, तो ये छः नौ घंटा कितना हो गया भैया, ठीक है। तो बात समझ में सबको आ गई होगी, सिंपल सा क्वेश्चन था। करना क्या रहता है, जब भी इस तरीके का आपको क्वेश्चन दिया जाए, ठीक है, तो करना क्या है, उनमें हमें LCM निकालना है। और LCM कैसे निकाल, सत्ताईस, तीस और पैंतालीस और साठ का LCM निकालेंगे। सत्ताईस को हम ये तीन की पावर तीन लिख सकते हैं, तीस को two into five into three, पैंतालीस को थ्री स्क्वायर इंटू फाइव, साठ को तीन इंटू पाँच इंटू टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। LCM जब निकालेंगे <coughs> तो इसका आ जाएगा हमारा पाँच सौ चालीस मिनट। ध्यान ये रखना है कि क्वेश्चन में घंटे में पूछा गया है, मिनट को हम घंटे में कन्वर्ट करेंगे, साठ से डिवाइड कर देंगे तो आंसर हमारा आ जाएगा कितना, नौ घंटे, ठीक है। मतलब जो ये कबूतर हैं, सॉरी जो पक्षी हैं, तो वो नौ घंटे में प्रारंभिक बिंदु पर आ जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन में लिखा है कि चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे बड़ी संख्या, बड़ी संख्या को हम ध्यान रखेंगे कि जब भी इस तरीके सॉरी बड़ी संख्या, बड़ी संख्या को हम याद रखेंगे कि बड़ी संख्या का मतलब होता है नाइन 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 और नाइन, चूंकि चार अंकों की, ठीक है। तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, मतलब इसके कुछ करीब ही रही होगी जो बड़ी संख्या आएगी। अब करीब सारी करीब लिखी हुई है लगभग लगभग, थोड़ा सा आगे और पढ़ते हैं। लिखा हुआ है जो अठारह, इक्कीस व चौबीस से विभाज्य है, अठारह, इक्कीस व चौबीस से, अठारह से, इक्कीस से, चौबीस से। अठारह को हम लिख सकते हैं दो तीन छः तीन अठारह, या इसको हम इस तरीके से इसको हम डायरेक्ट ये लिख सकते हैं नौ दूनी अठारह, इसको लिख सकते हैं सात त्रिका इक्कीस, इसको लिख सकते हैं आठ त्रिका चौबीस, ठीक है। अब क्या करते हैं, थोड़ा सा एक इसमें हम एक ट्रिक अपनाते हैं कि भैया उसने ये कहा है कि ब, ये बड़ी संख्या जो ज्ञात करनी वो ऐसी होनी चाहिए कि 18 से 21 से और 24 से विभाज्य हो जाए, मतलब भाग इनमें चला जाए। तो जाहिर सी बात है कि 18, 21 और 24 से इनमें किसी एक में भाग जाएगा, पूरे से तीनों से किसी एक में भाग जाएगा पूरा पूरा। अब वो हम ढूंढ लेते हैं कैसे, तो पहले 9 को उठाते हैं हम ऑप्शन में ही। अब चूंकि 21, 24 और 18 से करेंगे थोड़ा सा बड़ा होगा सॉल्व करने, हम छोटा सा उठाते हैं, 9 से देखते हैं कि क्या 9 से किसी में डिवाइड हो रहा है। तो 9 के योग का जो आपका फार्मूला होता है वो ये होता है कि डिजिटल सम किया जाता है, मतलब डिजिट जो होते हैं उनका योग कर दिया जाता है। अब देखिए इसका अगर डिजिटल सम करेंगे तो योग 9 से कट जाना चाहिए, ठीक है। नौ आठ सत्रह, सत्रह और छः तेईस, तेईस चार सत्ताईस, ये भी नौ, ये तो 9 से कट जाएगा। नौ छः पंद्रह, एक सोलह, सोलह और आठ कितना हुआ चौबीस, ये हमारा 9 से नहीं कटेगा। और जब 9 से नहीं कटेगा तो फिर बात ही खत्म, क्योंकि सभी से कटना चाहिए। तो 9 से कट रहा है तो ठीक है, तो एक ऑप्शन तो हमारा हट गया। अब दूसरा देखते हैं, नौ आठ सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, ये भी हमारा 9 से नहीं कटेगा, दो ऑप्शन खत्म। अगला नौ पाँच चौदह, चौदह सात इक्कीस, इक्कीस छः सत्ताईस, ये दोनों जो है वो 9 से कट रहे हैं। अब जब 9 से देख लिया, अब हम देख लेते हैं 8 से, ठीक है। या आपको समझ में आ रहा है कि हम किससे देखेंगे, 7 से देख सकते हैं, 8 से देख सकते हैं, सबसे काट के देखना है। अब 8 से काट के देखेंगे तो 8 से 3 डिजिट में चला जाना चाहिए। देखिए लास्ट के 3 डिजिट, ठीक है। 8 से डिविजिबिलिटी का जो रूल होता है डिविजिबिलिटी का, वो ये होता है कि लास्ट के 3 डिजिट 8 से कट जाने चाहिए। आठ एक कम आठ, आठ अट्ठे चौंसठ, ये कट जाएगा। फिर इसमें देखेंगे अगर तो आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह, ये भी कट जाएगा। अब बचा हमारे पास 7, 7 से डिवाइड करके सबको देख लेते हैं। तो इन दोनों को केवल देखना है, सात एक कम सात, ठीक है, दो बचा, सात दूनी चौदह, सात एक सात चौको अट्ठाईस, हाँ सॉरी दो बचा, सात चौको अट्ठाईस हुआ। फिर ये इसको देखेंगे तो सात नवैया तिरसठ, ये नहीं कटेगा, हट गया, बचा हमारे पास एक ही। अब इसको देख लेते हैं, सात एक कम सात, दो बचा, सात दूनी चौदह, सात त्रिका इक्कीस, चार हुआ, सात छंग बयालीस, चार और बयालीस पाँच, तो सात अट्ठे छप्पन। देखिए इसको आप सात से काटेंगे तो ये कट जाएगा और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कुछ नहीं था, आप कर सकते हैं। क्वेश्चन में दिया गया था 4 अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है जो 18, 21 व 24 से विभाज्य है। बड़ी संख्या का मतलब बोले तो 9999 मतलब 9999 के पास में होनी चाहिए। तो हमने देखा कि 18 और 21 और 24 को अगर हम लिखें तो इस तरीके से लिख सकते हैं। जब लिखेंगे तो मतलब अगर 18 से डिवाइड होगा तो 9 से 2 से 7 से 3 से 8 से 3 से इस तरीके से डिवाइड हो जाना चाहिए। हमने देखा 9 से डिवाइड किया तो हमारा पहला ऑप्शन 9 से डिवाइड हो रहा था, चौथा हो रहा था, दो पहले से हट गए, हमने दोनों को हटा दिया, बचे दो, अब दो में से तय करना है कि कौन सा सही है। फिर हमने आठ से डिवाइड करके देखा, दोनों में डिवाइड हो रहा था, बचा सात, सात से हमने डिवाइड करके देखा तो हमारा जो पंचानवे छिहत्तर है ये सात से पूरा पूरा कट गया, यानी ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा कैसा हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए अगला और आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आपके समक्ष प्रस्तुत है और लिखा हुआ है कि वह छोटी सी छोटी संख्या कौन सी है। ठीक है, क्वेश्चन लिखा हुआ है वह छोटी सी छोटी संख्या कौन सी है जिसे छः, आठ और दस से विभाजित करने पर शेषफल क्रमशः छः, सॉरी चार, छः और आठ प्राप्त होता है। हमेशा याद रखिए कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन दिया जाए तो आपको करना क्या रहता है कि जिससे विभाजित करना हो वो आपको संख्याएं लिखनी है पहले, शेषफल दिया जाए उसको करना क्या है ऐसे करके लिख के घटा देना है सीरियल से। तो हमने घटा के देखा तो ये दो आया, ये दो आया और ये दो आया। जो घटाने के बाद आए उनको सब में जोड़ दो, ऑप्शन जो हो जोड़ दीजिए, ध्यान से सुनिए, जोड़ दीजिए। जैसे ही जोड़ा ये हमारा 122 हो गया, ये हमारा 120 हो गया, ये हमारा 114 हो गया, ये हमारा हो गया आठ दो दस यानी नब्बे। ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि क्या ये छः आठ दस से डिविजिबल है, जो जिसमें भाग दो तीनों का चला जाए वही हमारा ऑप्शन हो जाएगा। तो देखिए इसमें दस से नहीं जाएगा, ऑप्शन ख़त्म, इसमें भी दस से नहीं जाएगा, ऑप्शन ख़त्म। अब बचे हमारे पास ये दोनों, इसमें हम करके देख लेते हैं, छः से चला जाएगा, आठ से करेंगे, आठ एकम आठ, आठ पंचे चालीस और दस से भी चला जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। और ये क्यों नहीं सही होगा, क्योंकि इसमें आठ से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, तो ये भी हमारा रॉन्ग आंसर हो जाएगा। ठीक, तो क्वेश्चन था हमारे पास वह छोटी छोटी संख्या कौन सी है छः आठ दस से विभाजित करने पर कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन आए, विभाजित करने की बात करें, शेषफल दिया जाए तो जिससे विभाजित हो जाए उसमें शेषफल घटा दीजिए, जो आंसर आए उसको उठाइए और उसमें जोड़ दीजिए। जोड़ने के बाद आप ये देखिए कि इनसे अब किस में डिवाइडेशन हो रहा है, जो होगा वही आपका आंसर कहलाएगा। ठीक है, तो जो हमारी क्लास थी यहीं पर समाप्त होती है और आज का जो वीडियो था वह LCM और HCF का अंतिम वीडियो था, क्योंकि लगभग लगभग सारे क्वेश्चंस पढ़े जा चुके हैं। ठीक है, और ये इसमें हमने विचार किया है कि आप लोगों की परीक्षा तक मैं सारे टॉपिक्स क्लियर कर दूं, जो जिस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं वो भी। और हमारे जो शॉर्ट वीडियो होते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक सारे वीडियो मिलते रहें, क्योंकि जो हमारे शॉर्ट्स वीडियो होते हैं उनमें आपको आने वाले जो क्वेश्चंस होते हैं जो इस समय एग्जाम में SSC GD के पूछे जा रहे हैं, बार बार पूछे जा रहे हैं, वो आप तक लगातार आपको मिलते रहेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छे कामों में व्यस्त रहिए। तो फिर से मिलते हैं एक नई उमंग और नए उत्साह के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।